नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। साथियों, आज हम बात करेंगे वर्मी कंपोस्ट इकाई की एक और योजना के बारे में जिसका नाम है गोवर्धन जैविक उर्वरक योजना। जी हाँ, कृषि विभाग के अंतर्गत गोवर्धन जैविक उर्वरक योजना में ऑनलाइन आवेदन चालू हो गए हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या इस पिट की साइज़ होने वाली है, किस प्रकार से इसमें हमें आवेदन करना है, क्या-क्या हमें इसमें सावधानियाँ रखी जानी है। पहले इससे पूर्व वर्मी कंपोस्ट की स्थायी इकाई की हमने पूर्णतया आपको वीडियो दे रखी है जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, वहाँ से आप उसको देख सकते हैं। इस योजना में गोवर्धन जैविक उर्वरक योजना में बीस बाई तीन बाई ढाई की एक जो vermibed है वो आपको पर्याप्त रूप में मिलेगी, या इसकी क्या-क्या सावधानियाँ या क्या-क्या हमें ध्यान रखने इसके बारे में हम बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं, आइए। सबसे पहले हमें गूगल या अपने किसी भी सर्च इंजन में जाना है और वहाँ पर हमें rajkisan सर्च करना है। जैसे ही rajkisan सर्च करेंगे इस तरह से आपको नागरिक किसान लॉगिन आएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करते हैं एक नई इंटरफेस आके आपके सामने खुलेगी जो आप जानते हैं कि rajkisan की वेबसाइट होगी। जैसे ही rajkisan की वेबसाइट खुलती है, इस rajkisan की वेबसाइट पे दो तरह के ऑप्शन आपको प्राप्त होते हैं, किसान नागरिक लॉगिन और विभागीय लॉगिन। जब हम किसी किसान का ऑनलाइन कोई पत्रावली कर रहे हैं तो किसान ऑब्लिक नागरिक लॉगिन पर हमें क्लिक करना है और जैसे ही हम किसान नागरिक लॉगिन पर या फार्मर सिटीजन लॉगिन पर क्लिक करते हैं, वहाँ पे आपको एक नई इंटरफेस खुल के मिलती है जहाँ पे आपको किसान का, जिसका आप ऑनलाइन कर रहे हैं, उसका जनाधार या आधार का डाटा डालना है। जनाधार जैसे ही आप यहाँ पर डालेंगे, उस जनाधार में जितने भी व्यक्ति हैं उनके नाम खुल जाएंगे। अब जिस किसान के नाम पे आपको ऑनलाइन करना है उस पर क्लिक करें, ओटीपी भेजें। ये ओटीपी आपको अपने किसान के आधार नंबर पर प्राप्त होंगे। जैसे ही आपने आधार नंबर पर ओटीपी जो प्राप्त होते हैं उनको यहाँ पर छः अंकों के ओटीपी को आपको दर्ज करना है और ओटीपी सत्यापित करना है। ओटीपी सत्यापित करने तक का प्रोसेस आप सभी को सभी फाइलों में समान रूप से है। जैसे ही आप करेंगे एक नई इंटरफेस खुलेगी। उस नई इंटरफेस पे अगर किसान पहला है तो उसमें सबमिट करना है और जो जो rajkisan मांगता है वो आपको देना है। अगर पुराना किसान है जिसने पहले कर रखा है तो यहाँ पे आवेदन के लिए क्लिक करें। उसके बाद कृषि सब्सिडी सेवाओं में आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जैसे ही आप देखेंगे सबसे नीचे आपको एक नई योजना चालू होके मिलेगी, गोवर्धन जैविक उर्वरक योजना। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते हैं इसकी सारी शर्तें हैं, पांच गोवंश होने चाहिए, कृषि योग्य ज़मीन होनी चाहिए। ज़मीन का इसमें कोई क्राइटेरिया अभी तक नहीं डाला है, जहाँ तक कि इसके नोट्स की बात की जाए या निर्देशों की बात की जाए। तो जैसे आप इसमें ओके करेंगे आपको यहाँ पे लिखा आएगा कि क्या एड्रेस वही है जो जनाधार में है, तो यस करना है, पूरा एड्रेस अपने आप आ जाएगा। यदि आप नहीं करते हैं, यस करेंगे तब तो पूरा जो जनाधार में ऑर्डर है वो आ जाएगा एड्रेस, और अगर आप नहीं करते हैं तो ऐसी स्थिति में आपको जिला, उसके बाद में आपकी पंचायत समिति, उसके बाद में आप रूरल हैं अर्बन हैं, वो आपका किसान वो सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपकी पंचायत, उसके बाद पंचायत का रेवेन्यू विलेज और एरिया का पिन कोड आपको डालना है। फिर आपकी जो लैंड है, कम से कम आपके पास कितनी लैंड है वो आपको कृषि योग्य ज़मीन डालनी है। उसके बाद आपको ये पूछेगा क्या पहले इसमें भाग लिया है या नहीं लिया, तो नहीं लिया तो नहीं करेंगे। और फिर आपके पास एनिमल हस्बेंड्री है, यस करते ही वो पूछेगा क्या पाँच काऊ हैं तो हैं। ऐसी स्थिति में अब आगे आपको जमाबंदी डालनी है। और अगर आपके पास किसान की ज़मीन खुद के पास नहीं है तो ऐसी स्थिति में वो नोशनल शेयर पे क्लिक करेगा और उसमें पिता के नाम की या पति के नाम की जमाबंदी के साथ साथ पटवारी द्वारा प्रमाणित एक नोशनल शेयर सर्टिफिकेट भी आपको अपलोड करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आप जैसे ही कोई नकल अपलोड करेंगे, वो नकल अपलोड करते ही आपको ये व्यू का ऑप्शन आ जाएगा। वहाँ पे आप देख सकते हैं। सभी किसान भाई और ई मित्रा वाले ध्यान रखें कि जहाँ भी जमाबंदी को ऑनलाइन आप अपडेट कर रहे हैं या अपलोड कर रहे हैं तो ई साइन वाली जमाबंदी ही अपलोड करें ताकि किसान की पत्रावली किसी भी रूप में पुनः वापस नहीं आए। जैसे आप सबमिट करोगे ये पूरी डिटेल वापस बताएगा और उसके बाद आप जैसे ही कंफर्म करोगे, कंफर्म होते ही आपको आपके आवेदन के क्रमांक मिल जाएंगे जी जे यू वाई यानी गोवर्धन जैविक उर्वरक योजना 2024, और ये इस तरह से आपको नंबर मिल जाएगा। इसकी प्रिंट आउट आप सुरक्षित रखें। किसान के अग्रिम किसी भी तरह की देखरेख या फाइल को ट्रैकिंग करने के लिए ये नंबर आपके काम आएंगे। तो ये थी पूरी जानकारी, उम्मीद करता हूँ आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगी। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।